पेंचव्हेली एक्सप्रेस रद्द, बसों के किराए में अचानक हुई वृद्धि। हर वर्ष किसी पर्व के आने के पूर्व इंदौर, भोपाल जैसे महानगरों से मध्य प्रदेश के सिवनी व बालाघाट के मध्य संचालित यात्री बसों के किराए में अचानक वृद्धि दर्ज होने लगती है। आगामी 30 अगस्त को हिंदुओं का सबसे बड़ा पर्व रक्षाबंधन है। इंदौर, भोपाल जैसे नगरों में जिले से सैकड़ों विद्यार्थी मेडिकल, इंजीनियरिंग व अन्य कॉलेजों सहित प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी हेतु कोचिंग लेने इन नगरों में रह रहे हैं। पर्व के पूर्व इन सबकी अपने अपने घरों में वापसी होने लगी है, लेकिन यातायात के सबसे सुलभ, सस्ते व आरामदायक सफर के लिए इंदौर से सिवनी के मध्य संचालित पेंचवेली यात्री ट्रेन क्रमांक 19343 व छिंदवाड़ा इंदौर पेंचवेली ट्रेन क्रमांक 19344 को रेल विभाग ने रद्द कर दिया है। इंदौर सिवनी ट्रेन 23, 25 एवं 26 अगस्त को रद्द रहेगी, वहीं छिंदवाड़ा इंदौर ट्रेन 24, 26, 27 व 28 को नहीं चलेगी। पहले से ही इन ट्रेनों में आरक्षण करा चुके यात्रियों के पास ट्रेन रद्द होने के संदेश गुरुवार को मिले। इसके बाद से ही अचानक यात्री बसों के किराए में दो गुना बढ़ोतरी हो गई है। विगत 23 अगस्त के पहले इंदौर से सिवनी के मध्य नॉन एसी बस के सिंगल स्लीपर का किराया 750 रुपये था, जो शाम होते तक 1500 रुपये हो गया था। ट्रेन कैंसिल होने के बाद विद्यार्थी व आम नागरिक किसी भी तरह इंदौर व भोपाल से सिवनी आने के लिए बसों की ऑनलाइन बुकिंग साइटों को खानगल रहे हैं, जहां 26 अगस्त को एसी बस में इंदौर से सिवनी का किराया 2500 रुपये हो गया है, जबकि ट्रेन से एसी स्लीपर का किराया मात्र 850 रुपये होता है। कुल मिलाकर ऑनलाइन बुकिंग के नाम पर बस संचालकों ने मनमानी तरीकों से यात्री किराए में वृद्धि कर दी है। पर्वों मनाने की मजबूरी में यात्री भी तरह बसों में बुकिंग करा के सफर की तैयारी कर रहे हैं। किराए वृद्धि को लेकर परिवहन विभाग भी हर वर्ष की तरह कोई कार्यवाही नहीं करता दिखाई दे रहा है।